स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर अपने इस चैनल में दीपा पांडे के साथ। साथियों, आज की ये जानकारी हम court marriage से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के रूप में आपके सामने लेकर आए हैं, जिसमें हम आपके उन सभी इंपॉर्टेंट सवालों के जवाब भी देंगे जिनका कपल्स के द्वारा कॉल करके बार बार हमसे पूछा जाता है। तो जानकारी बेहद ही इंपॉर्टेंट है, इसे अंत तक जरूर सुनिएगा। और इस जानकारी में पॉइंट वाइज हम आपको बताएंगे कि क्या court marriage करने के लिए लड़कियों की कानूनन उम्र बढ़ चुकी है या नहीं बढ़ी है, court marriage के दौरान किसी प्रकार का नोटिस आपके घर पर जाता है या नहीं जाता है, court marriage का जो ऑनलाइन सर्टिफिकेट होता है गवर्नमेंट वाला वो कैसा दिखाई देता है और नोटरी का सर्टिफिकेट से वो कैसे अलग होता है, आप ये कैसे पता लगा सकते हैं। साथ ही ये भी जानेंगे कि court marriage करने के बाद वो court marriage कब से वैलिड होती है, क्या उसे कोई कैंसिल करवा सकता है या नहीं। तो जानकारी इंपॉर्टेंट है, इसे अंत तक जरूर सुनिएगा। तो साथियों, सबसे पहले तो हम यहाँ आपको ये क्लियर कर दें कि court marriage करने के लिए जो पूरे भारत में कानूनन उम्र है लड़कियों के लिए वो अभी अठारह प्लस ही है। नया कानून अभी नहीं बना है। अभी जो लड़कियों की कानूनन उम्र है वो अठारह प्लस है और जो लड़का है उसकी इक्कीस प्लस होनी चाहिए। अगर इससे जुड़ा कोई भी नया कानून बनता है तो उसकी अपडेट हम आपको अपनी वीडियो के माध्यम से दे देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा जो दूसरा इंपॉर्टेंट प्रश्न हमसे पूछा जाता है वो ये है कि क्या court marriage करने के दौरान किसी भी प्रकार का नोटिस आपके घर पर जाता है या नहीं जाता है। तो इसके जवाब में हम आपको बता दें कि अगर आप court marriage यू पी के गाजियाबाद, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब या चंडीगढ़, मुंबई से करते हैं और आप हमारे द्वारा उस marriage को यहाँ पर रजिस्टर करवाते हैं तो हम आपको बता दें कि इस पूरी process में किसी भी प्रकार का नोटिस आपके घर पर नहीं जाता है। किसी को भी नहीं पता चलता कि आपकी marriage हुई है या नहीं हुई है जब तक आप नहीं बताते। तीसरा क्वेश्चन जो बार बार पूछा जाता है कि क्या मैम हमारे आए बिना भी, यानी अगर हम लड़की को साथ नहीं लाते, सिर्फ मैं ही आता हूँ यानी लड़का आता है, तो क्या ऐसे में marriage हो जाती है या नहीं होती है? तो हम आपको बता दें कि पूरे भारत में वर्चुअल marriage का कोई भी प्रावधान नहीं है। marriage अगर आपको रजिस्टर्ड करवानी है तो उसके लिए जो marriage रजिस्ट्रार ऑफिस में या एस डी एम ऑफिस में लड़का और लड़की का पेश होना गवाहों के साथ, इन सभी का पेश होना जरूरी है। वर्चुअल marriage जैसा कोई भी प्रावधान अभी भारत में नहीं है। अगर आपको कोई ऐसा बोलता है तो वो गलत कह रहा है, ऐसे लोगों से आपको बचकर रहना है। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न है जो कपल्स हमसे बार बार पूछते हैं और जिसको लेकर कपल गुमराह भी रहते हैं और खुद को मुसीबत में डाल देते हैं, वो ये है कि court marriage तो कपल्स करना चाहते हैं, लड़का लड़की दोनों राजी है court marriage करने के लिए, लेकिन उनकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें उम्र कम होती है, या तो लड़की की कम होती है या लड़के की कम होती है। और कई परिस्थितियों में तो देखा गया है कि लड़का और लड़की दोनों की ही कम भी होती है। लेकिन ऐसे में क्या होता है, कई लोगों के द्वारा उन्हें गुमराह किया जाता है। जब वो इस बारे में पूछते हैं तो उन्हें बताया जाता है कि आप अपनी उम्र को बढ़वा लीजिए, उसे अपडेट करवा लीजिए डॉक्यूमेंट्स को, और उसके बाद आप marriage कर सकते हैं। तो हम आपको बता दें कि ऐसा करना बिल्कुल गैर कानूनी काम है। अगर कोई भी आपको ऐसा गुमराह कर रहा है तो आपको ऐसे लोगों से बचकर रहना है, क्योंकि अगर आप ऐसा कोई भी काम करते हैं और उसकी कंप्लेंट अगर हो जाती है तो ऐसे में आपके ऊपर फर्जी डॉक्यूमेंट बनाने की कार्यवाही होती है और उस शादी के होते हुए भी आप दोनों अलग हो जाते हैं और कोर्ट का केस तो आपके ऊपर चलता ही है गैर कानूनी रूप से काम करने का। इसके अलावा आपको बता दें कि जब लड़कियों की एज किसी के द्वारा बढ़ाई जाती है, बेशक आप डॉक्यूमेंट्स में अपडेट करवा लीजिए एज, आप आधार कार्ड बनवा लीजिए, पैन कार्ड बनवा लीजिए, लेकिन लड़की के माता पिता के पास उसकी एज से जुड़े, यानी अगर लड़की अठारह से कम है तो उससे जुड़े डॉक्यूमेंट्स होते ही हैं। और ऐसे में उसके माता पिता क्या करते हैं, वो पुलिस के पास जाकर अपनी नाबालिग लड़की के अपहरण का केस दर्ज करवाते हैं और आपके साथ साथ आपके माता पिता के खिलाफ भी कार्यवाही होती है आपका साथ देने के संदर्भ में। तो इसके बाद क्या होता है कि बेशक आप लड़की को लेकर भाग जाइए, लेकिन आपके माता पिता को, आपके परिवार के सदस्यों को उठा लिया जाता है पुलिस के द्वारा, उन्हें परेशान किया जाता है, क्योंकि यहाँ नाबालिग केस का मामला होता है जो गंभीर मामला है, तो पुलिस इस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लेती है। और ऐसे में अगर ये साबित हो जाए कि लड़की सच में नाबालिग ही थी, तो ऐसे में आपके ऊपर चाइल्ड marriage एक्ट भी लग जाता है पॉक्सो के साथ साथ, जो कि गंभीर अपराध होते हैं और आपको जेल जाना पड़ता है। तो साथियों, ऐसे किसी भी काम का कोई फायदा नहीं जिसमें आप सिक्योर नहीं है, जो गैर कानूनी काम है, क्योंकि उसमें आपका काम जो मकसद था वो तो पूरा नहीं होता, बाकी आप मुसीबत में और फंस जाते हैं। तो ऐसे लोगों से, ऐसी जानकारियों से आपको बचकर रहना है जो आपको गुमराह करते हैं। इसके अलावा जो कपल्स के मन में एक और इच्छा रहती है ये समझने की कि नोटरी वाले सर्टिफिकेट में और कोर्ट वाले सर्टिफिकेट में क्या डिफरेंस है, क्या नोटरी वाला सर्टिफिकेट वैलिड होता है या नहीं होता है। तो हम आपको बता दें कि नोटरी में की गई कोई भी शादी वैलिड नहीं होती है। इवन में नोटरी में कोई शादी होती ही नहीं है। शादी या तो रिचुअल्स के अनुसार आप करते हैं और फिर उसे रजिस्टर करवाते हैं, या फिर आप स्पेशल marriage एक्ट के तहत court marriage करते हैं। और नोटरी का जो सर्टिफिकेट होता है, जो स्टैम्प पेपर पर आपके कागज बनते हैं, वो इस प्रकार के दिखाई देते हैं, आप उसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। और ये जो सर्टिफिकेट होते हैं ये जस्ट एक एफिडेविट होता है, जिसका कोई आपकी शादी को लेकर कोई रोल नहीं होता है। ये सिर्फ एक एफिडेविट का काम करते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और court marriage सर्टिफिकेट की अगर बात करें तो स्टेट वाइज मैं आपको एक बार स्क्रीन पर court marriage के सर्टिफिकेट्स दिखा देती हूँ जो गवर्नमेंट से ऑथराइज्ड होते हैं, गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट होते हैं। इवन इनमें बारकोड्स लगे होते हैं, वेबसाइट्स दी गई होती है, आप मौके पर ही इन्हें ऑनलाइन अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। तो स्टेट वाइज आप देखिए ये सर्टिफिकेट कैसे होते हैं। पहला सर्टिफिकेट आप देख सकते हैं, ये गाजियाबाद का सर्टिफिकेट है जो इस प्रकार का दिखाई देता है। इसमें स्टैंप और सील आप देख सकते हैं जो marriage रजिस्ट्रार की है। यूपी गवर्नमेंट का ये सर्टिफिकेट है। इसके अलावा दिल्ली का सर्टिफिकेट इस प्रकार का होता है जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। हरियाणा के सर्टिफिकेट की बात करें तो ये देखिए इस प्रकार का हरियाणा गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट जो court marriage का होता है वो दिखाई देता है। इसमें बारकोड भी लगा है, गवर्नमेंट की वेबसाइट भी है, आप इसे मौके पर ही चेक कर सकते हैं। चंडीगढ़ का सर्टिफिकेट आप इस प्रकार का देख सकते हैं, इसे भी आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, बारकोड के द्वारा भी ये स्कैन हो जाता है। पंजाब गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट की बात करें तो वो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अलावा मुंबई के सर्टिफिकेट की बात करें तो वो दिखाई देता है इस प्रकार का, इसे भी आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो साथियों, अब आप नोटरी वाले सर्टिफिकेट को और गवर्नमेंट वाले सर्टिफिकेट्स को आप देख चुके हैं। मोस्टली हर स्टेट के सर्टिफिकेट हमने आपको दिखा दिए हैं जहां जहां पर हम काम करवाते हैं। तो अगर आप हमारे द्वारा ये अपनी सेवा लेना चाहते हैं, marriage करवाकर उसे हमारे द्वारा रजिस्टर्ड करवाना चाहते हैं जल्द से जल्द सेम ही डे, तो आप यूपी, गाजियाबाद, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़ या मुंबई के लिए हमसे हमारे contact number eight two nine five seven two three six zero four पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो साथ ही चलते हैं कपल्स के अगले क्वेश्चन की तरफ। कपल्स के द्वारा पूछा जाता है कि क्या जो हमारी marriage होती है, court marriage होती है, वो कब से वैलिड होती है। इसके अलावा वो ये भी पूछते हैं क्या हमारी court marriage को कोई भी व्यक्ति, हमारे घर वाले, रिश्तेदार या कोई भी व्यक्ति कैंसिल करवा सकता है या नहीं करवा सकता। तो हम आपको बता दें कि अगर आप प्रॉपर रिचुअल्स के साथ marriage करके उसे सही तरीके से रजिस्टर करवाते हैं, गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट जो अभी आपको दिखाए थे इस प्रकार के सर्टिफिकेट आपके पास होता है, यानी आपके पास सारे सबूत हैं, सारे सर्टिफिकेट्स हैं अपनी marriage को लेकर, तो हम आपको बता दें कि ऐसी marriage एक पक्की marriage होती है, उसे कोई भी कैंसिल नहीं करवा सकता है। इवन आप दोनों भी चाहकर उस marriage को नहीं तोड़ सकते हैं बिना कोर्ट की परमिशन से। ऐसी marriage को अगर खत्म करवाना होता है तो उसका सिर्फ एक ही तरीका होता है, वो ये होता है कि कोर्ट में इसके लिए डाइवोर्स के लिए अप्लाई होता है। और हम आपको बता दें कि डाइवोर्स के लिए भी अप्लाई करने की एक कंडीशन होती है कि कम से कम marriage को एक साल का टाइम हो जाना चाहिए। जब एक साल का टाइम कंप्लीट हो जाता है उसके बाद ही आप कोर्ट में डाइवोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद भी हम आपको बता दें कि ये तुरंत डाइवोर्स नहीं होता है। साल के बाद भी जब आप अप्लाई करते हैं तो कोर्ट के द्वारा छह महीने का टाइम आप दोनों को दिया जाता है सोचने के लिए, समझने के लिए, इस रिश्ते को बचाने के लिए। अगर उसके बाद भी आप दोनों की मर्जी होती है कि डाइवोर्स आपको लेना ही है, तब जाकर कोर्ट ग्रांट करती है डाइवोर्स के ऑर्डर।
जो होते हैं म्यूचुअल डाइवोर्स के तेरह बी सेक्शन के तहत ऑर्डर। तो साथ ही यहाँ पर यह बात क्लियर है कि कोई भी व्यक्ति, अन्य कोई भी व्यक्ति आपकी marriage को कैंसिल नहीं करवा सकता है। इवन आप दोनों को भी अपनी marriage अगर कैंसिल करवानी है तो कोर्ट से परमिशन लेकर, डाइवोर्स लेकर ही ये संभव हो पाता है। और रही बात वैलिडेशन की, तो हम आपको बता दें कि अगर आपने प्रॉपर court marriage की है, नोटरी पेपर का काम नहीं किया है, court marriage की है, तो सेम डे से ही वो marriage वैलिड होती है, यानी सेम डे से ही आप साथ रह सकते हैं। तीन महीने अलग रहने की, छुपने की, ऐसे करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। कपल्स अक्सर ही कहा करते हैं कि मैम marriage करने के बाद हमें तीन महीने छुपना पड़ेगा या कहीं दूर रहना पड़ेगा, बंद रहना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक कानूनन आपका अधिकार है marriage करने का। अगर आप दोनों बालिग हैं, डॉक्यूमेंट्स आपके पूरे हैं, आपने अपनी मर्जी से court marriage की है, तो ऐसे में आपको छुपने की ज़रूरत नहीं है। court marriage के तुरंत बाद से ही आप दोनों साथ रह सकते हैं कानूनन रूप से। अगर कोई आपको परेशान करता है तो आप उसके खिलाफ कार्यवाही कर सकते हैं, प्रोटेक्शन की मांग कर सकते हैं, उनकी शिकायत पुलिस में कर सकते हैं। पुलिस में बात ना बने तो आप कोर्ट की भी सहायता ले सकते हैं। तो साथ ही शॉर्ट में अगर बात करें तो अगर court marriage करने के लिए आप दोनों कानूनन बालिग हैं, लड़की अठारह प्लस है, आप इक्कीस प्लस हैं, और ऐसे में डॉक्यूमेंट्स आपके कंप्लीट हैं, आपकी उम्र को लेकर, आपकी सभी I D को लेकर, और आप प्रॉपर तरीके से नोटरी के बिना court marriage आप करते हैं प्रॉपर तरीके से, जिसमें आपके पास गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट होता है, तो वो सेम डे से ही वो marriage वैलिड होती है। आप सेम डे से ही साथ रह सकते हैं। कोई भी अन्य व्यक्ति आपकी इस marriage को कैंसिल नहीं करवा सकता है। अगर इसके बावजूद भी कोई व्यक्ति आपको डराता है, धमकाता है, कोई मारने की धमकी देता है, तो ऐसे में आप पुलिस की सहायता ले सकते हैं। पुलिस आपका साथ जरूर देती है। अगर आपको जरूरत पड़ती है तो आप हाईकोर्ट से प्रोटेक्शन की मांग भी कर सकते हैं। इन सभी बातों के बारे में अगर आप डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमसे स्क्रीन पर दिख रहे contact number eight two nine five seven two three six zero four पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप अपनी क्वेरी को हमसे शॉर्ट आउट करवा सकते हैं। इसके अलावा हम आपको बता दें कि यू पी, गाजियाबाद, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़, मुंबई, इन सभी जगह पर हमारी सेवाएं मौजूद है। अगर आप अपनी marriage को करके उसे जल्द से जल्द रजिस्टर करवाना चाहते हैं, इवन सेम डे में तीन से चार घंटे में ही बिना किसी नोटिस के, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपकी मदद ज़रूर करेंगे। तो साथियों, फिर मिलेंगे आपसे ऐसे ही किसी नई जानकारी के साथ, किसी नए कानूनी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।